Hello everyone, welcome you to my channel. मैं हूं अंजू मलिक। तो आज मैंने ये राखी के लिए मेकअप लुक किया है कि हम राखी पर किस तरीके से मेकअप कर सकते हैं। तो हमें ना राखी पर इस तरीके से मेकअप कर सकते हैं। ये मेकअप मैंने जो किया ना बहुत आसान तरीके से किया है। चलो हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मैंने एक मेकअप कैसे किया है तो देखो, पहले सबसे पहले क्या करना है, अपनी स्किन को अच्छे तरीके से क्लीन करना है ना। फिर उसके बाद टोनर, आपके पास कोई भी टोनर हो चलेगा, मेरे पास लवर्थ का टोनर है। इसके बाद मैंने ब्लू हेवन का कंसीलर लिया है। इसको अपने जो जो डार्क सर्कल है ना उसको मैंने छुपाया है इनसे। पहले मैं क्या करूँगी, आई मेकअप करूँगी। तो ये आई मेकअप में पहले क्या करना है, कंसीलर से अपने जो डार्क सर्कल है इनको है ना छुपाना है। अब क्या करना है, ये ब्लू हेवन का मेरा कॉम्पैक्ट पाउडर में से जो कंसीलर लगाया है ना उसको सेट कर लूँगी ना, क्योंकि ये लाइनिंग नहीं बने। पहले अपन को क्या करना है, सेट करना है इस तरीके से। तो ये मैंने सेट कर लिया। अब हमारा आई मेकअप आता है। ये मेरी आई शेडो किट है, लव विद हेटेड कुछ ऐसी नाम है इसका। तो पहले मैं क्या करना है, अपन को क्रीज लाइन, जो अपन को लाइट ब्राउन कलर लेके क्रीज लाइन बना लेनी है इस तरीके से, है ना। अब क्या करूँगी मैं, जो आउटर कॉर्नर है ना इसमें मैं वी बना दूँगी मेहरूम कलर में, क्योंकि मेरी ड्रेस में कुछ मेहरूम कलर का है। तो इस तरीके से जो आउटर वी बना के मैं इस तरीके से ब्लेंड कर दूँगी, है ना। अब क्या करना है अपन को, मैं ना थोड़ी सी कट क्रीज लूँगी इसमें। अब मैं वही ब्लू हेवन का जो कंसीलर है ना उससे कट क्रीज करूँगी इस तरीके से। आप ब्रश से भी कर ले, मैंने डायरेक्ट इसी से कर लिया, इस तरीके से मैं कर लूँगी। और फिर इस जो कंसीलर को लगाने के बाद है ना हल्का सा ब्लेंड भी करना है। तो अपन जो छोटू वो आता है ना ब्लेंडर, छोट छोटू ब्लेंडर आता है ना, उसको उसी से हम क्या कर लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे इस तरीके से। तो देखो ये मैंने ब्लेंड कर लिया। अब ये हमारा जो अपन जो भी आई शेडो कलर लाएंगे ना वो कलर बहुत अच्छी तरीके से उभर कर आएगा। तो देखो इस तरीके से मैं इसमें जो कलर है मैं लगा लूँगी। इस कलर की है मेरी ड्रेस है तो मैं इस कलर को लगा लूँगी। अब इसको लगाने के बाद अब मैं जो थोड़ा सा शाइनिंग वाला शेड होता है ना वो लगा लूँगी इस तरीके से। पूरे जहाँ जहाँ मैंने ये कट क्रीज पे जो शेड लाया उसके ऊपर लगा लेनी है और एक अच्छी सी कट क्रीज की शेप दे देनी है। तो इस तरीके से देखो मैं अपन है ना कर लेंगे। तो ये वाला जो कलर है ना, ये आई मेकअप मेरा बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मतलब मैंने आ, जो भी है ना ड्रेस के हिसाब से किया है ना, तो ये आई मेकअप अपन आपके पास अगर ऐसी ड्रेस हो तो आप भी कर सकते हैं इसको। अब मैं इसको जो आईब्रो बोन होती है ना, यहाँ पर मैं क्या कर लूँगी, हाईलाइटर लगा लूँगी। मैंने हाईलाइटर की जगह मैंने ये लगा लिया, आई शेडो किट है ना, इसमें वाइट आई शेडो लगा लिया। अभी आई मैजिक का क्या है, लाइनर है मेरे पास। तो अब ये मैं है ना इसी ब्रश से मेरा लाइनर अच्छा लगता है तो मैं इसी ब्रश से लगा लूँगी। पहले क्या करना है, एक लाइन मतलब लाइन बनानी है उसको है ना। फिर एक लाइनिंग बनाने के बाद है ना उसके अंदर अपन क्या करेंगे, जो जो लाइनर है ना, अपन पहले एक लाइनिंग बना लेंगे। इस विंग बनाऊँगी मैं, थोड़ी सी छोटी सी बनानी है ना, ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। फिर इसको मैं इस तरीके से देखो लाइनिंग खींच दूँगी ना, इस तरीके से मैं ये लाइनिंग बनाऊँगी ना। फिर जो बचा कुचा पार्ट होगा ना, उसमें मैं ये लाइनर भर दूँगी। अच्छी तरीके से भरना अपन को। और देखना इसका जो आई मैजिक का लाइनर है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसको हम पानी से बैठाएँगे ना, नहीं हटता ये। तो अगर ब्राइडल के लिए चाहिए तो आप ये आई मैजिक वाला लाइनर ले लें। और ये लाइनर है ना, जेल लाइनर है और काफ़ी अच्छा है। मतलब मुझे ऐसा लाइनर काफ़ी अच्छा लगता है। तो देखो ये मेरा लाइनर लग गया, इस तरीके से अपन लाइनर लगा लेंगे। अब इसके बाद क्या करना है अपन को, अपनी आईब्रो को अच्छी तरीके से कॉम करना है और इनको आईब्रो को फिल करना है। तो इस तरीके से ये स्विस ब्यूटी की जो आईब्रो फिलर है, तो इस तरीके से मैं आईब्रो फिलर फिल कर लूँगी। जैसे आपको अगर मोटी चाहिए तो आप एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हो, लेकिन मुझे अपनी आईब्रो में इसी शेप में चाहिए तो मैं इसको ही अच्छी तरीके से फिल कर लूँगी। देखो इस तरीके से ना, दोनों आईब्रो को सेम करना है आपको। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस तरीके से देखो मैं कर लूँगी। और इसमें ना डार्क ब्राउन लेना है, क्योंकि अपन ब्लैक लेंगे ना तो अच्छी नहीं लगती है आईब्रो, अलग ही लगती है कि हाँ अपन ने कुछ आईब्रो पे काम किया है। तो देखो ये मेरा ना नेचुरल लग रहा है। अब मैं मस्कारा लूँगी, ब्लू हेवन का ही मेरा मस्कारा है। मस्कारा से अपने आईलेसेस कर्ल कर लूँगी इस तरीके से। और देखो कितने सुंदर, मतलब मैंने आईलेसेस नहीं लगाए फिर भी मेरे जो मस्कारा करने के बाद है ना आईलेसेस बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। अब मैं ये कोई टिश्यू से जो एक्स्ट्रा होगा ना उसको निकाल दूँगी और अपने फेस को अच्छे तरीके से क्लीन कर लूँगी। स्विस ब्यूटी का ये प्राइमर है, ये वाला प्राइमर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं लगा लूँगी और अपने फेस पर अच्छी तरीके से इसको आ, मसाज करके ना हल्के हाथ से आ, इसको ब्लेंड कर लूँगी इस तरीके से। अब लैक्मे का क्या लूँगी, हाइलाइटर। हाइलाइटर मैं हाईलाइट पॉइंट पे ही लगाऊँगी, थोड़ा सा मेरा बेस है ना अच्छा आ जाए, तो इसलिए मैं क्या करूँगी हाईलाइट लगा लूँगी। तो इस तरीके से अब जो मैंने ये हाइलाइटर लगाया ना, मुझे उसी जगह पे ब्लेंड करना है, पूरे फेस पे नहीं फैलाना। तो ये मैंने लगा लिया। अब मैं लिप बाम लगा लूँगी। ये मैंने purplle से मंगाई थी, काफ़ी अच्छी लिप बाम है। अब जो भी मेरे है ना थोड़े से जो एक्ने के निशान है ना, उनको मैं थोड़ा सा ऑरेंज कलर करेक्टर से ढक लूँगी इसको। अब क्या करना है, ब्लेंड करना है। डार्क सर्कल पे भी मैंने लगाया है। इसको ब्लेंड करने के बाद अच्छी तरीके से ब्लेंड करना है, जहाँ जहाँ लगाया अपन को वहीं लगाना है, चारों तरफ नहीं फैलाना। अब ये लैक्मे की सीसी क्रीम मैंने आज की है, क्योंकि अब मैंने बताया सीसी जो क्रीम होती है ना, सीसी क्रीम होती है, उससे क्या करेंगे अपन, ये वाला मेकअप करेंगे। तो क्योंकि डे मेकअप होता है, राखी में अपन डे मेकअप होता है, तो अपन को यही अच्छा लगेगा, क्योंकि हल्का जो लाइट फाउंडेशन हो ना वही अच्छा लगेगा, क्योंकि अपन हैवी मेकअप तो करना ही नहीं है अपन को। तो इस तरीके से देखो ये मेरा जो सीसी क्रीम लग गई। अब क्या करूँगी मैं, ब्लू हेवन की कंसीलर लूँगी, इसको जो हाईलाइट पॉइंट पे लगा लूँगी और अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी, है ना। अब ये नोज़ एरिया पर फोर एट पे इसको मैं थोड़ा सा अपना फेस को भी कट कर दूँगी इस तरीके से। और इस तरीके से मैं ब्लेंड कर लूँगी, वहीं जहाँ जहाँ लगाया ना वहीं वहीं अपन को क्या करना है, ब्लेंड करना है इस हिसाब से। अब क्या करना है, इसको पहले अच्छे तरीके से कोई भी लाइनिंग नहीं बनी होनी चाहिए ना, अच्छी तरीके से ब्लेंड करना है। अब क्या करूँ मैं, कॉन्टूर करूँगी। आज मैं क्रीम कॉन्टूर कर रही हूँ, तो जो जो जगह मुझे कट करनी है मैं उसको काट लूँगी, है ना, जैसे फेस है ना एक शेप आ जाए, अच्छी सी शेप बन जाए इस हिसाब से। अब मैंने ये लगा लिया है ना। अब थोड़ा सा मतलब चिक को भी काटूँगी क्योंकि मेरा फेस थोड़ा हैवी है ना, तो इस हिसाब से मैं लगा लूँगी। और इसको क्या करना है, अपन ने ये क्रीम कॉन्टूर लगा तो लिया, इसको ब्लेंड अच्छी तरीके से करना है। कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर ले लो, और ये ब्यूटी ब्लेंडर मेरा आई मैजिक का है। मेरे ज़्यादातर मुझे मुझ पर ना प्रोडक्ट आई मैजिक के भी हैं, तो वो भी अच्छे हैं काफ़ी। अगर वो महंगे हैं तो वो अच्छे भी हैं। तब क्या करूँगी, जो मैंने कंसीलर लगाया ना उसको मैं सेट कर लूँगी, इस तरीके से सेट कर लूँगी, जिससे ना जो लाइनिंग वगैरह ना बने मेरे फेस पे। अब क्या करूँगी मैं, कॉन्टूर करूँगी। जो मैंने क्रीम कॉन्टूर तो किया, अब मैं पाउडर कॉन्टूर भी कर लूँगी, जिससे कि जो क्रीम क्रीम कॉन्टूर की है ना उसमें लाइनिंग नहीं बने। इस हिसाब से फोरहेड को थोड़ा सा कट करना है मुझे। और तो ये देखो मेरा ना कॉन्टूर हो जाएगा, थोड़ी चिक बोन को भी मैं काट दूँगी, जो लाइन थोड़ी सी जो लाइन पे मैं कर लूँगी ना। इस अब मैं क्या करूँगी, जो स्वीट स्वीटी का ब्लशर है उसमें जो पूरी प्लेट है ना, ब्लशर हाइलाइटर कॉन्टूर सब है उसमें, मैं उससे क्या करूँगी ब्लशर लगा लूँगी। आप बताना आपको मेरा मेकअप कैसा लगा, और कोई भी कमी हो तो कमी भी बता देना। तो इस हिसाब पे इस हिसाब से क्या करना है, पहले मैं जो अपन ब्लशर करते हैं ना, तो पहले फेस को फेस के पीछे से जो चिक होती है ना हमारे, वहाँ पीछे से लेकर आगे तक ब्लेंड करना है, जो भी एक्स्ट्रा होगा पीछे लग जाएगा। अब क्या करना है, अपने आई मेकअप में थोड़ी सी जो कलर मैंने लिया था वही मैंने हाँ जो <clears throat> एक अच्छी सी लाइन बना लिया। अब मैं काजल लगा लूँगी। ये काजल मेरा एन वाई वी का है काजल। ये मुझे काजल ज़्यादातर मैं यही काजल लगाती हूँ क्योंकि ये काजल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। जो भी इसका कलर वगैरह कोई से भी कलर में जितने कलर होते हैं सारे कलर में मिल जाएगा आपको। तो ये मेरा ब्लैक है, मैं इसको लगा लूँगी। देखो इस हिसाब तो देखो ये मेरा आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। अब मैं स्वीट स्वीटी का क्या लगाऊँगी, हाइलाइटर लगाऊँगी, इस हिसाब इस तरीके से लगा लूँगी। और अगर आप है ना ब्यूटी ब्लेंडर से भी लगा सकते हैं, ब्रश से भी लगा सकते हैं, फिंगर से भी लगा सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी हो उस हिसाब से लगा लें। तो देखो ये मैं ना जो नोज़ ब्रिज होती है मैं यहाँ पे भी हल्का सा हाईलाइट कर लूँगी। तो इस हिसाब से देखो, तो ये देखो अब मेरा मेकअप हो गया। मैं अपने मेकअप को क्या करूँगी, फिक्स कर लूँगी। जो भी मेकअप लगाया उसको फिक्स करना तो ज़रूरी है ना, तो मैं इसको फिक्स कर लूँगी। ये डे मेकअप के लिए सबसे अच्छा मेकअप है। अपन डे मेकअप में सीसी क्रीम से ही मेकअप कर सकते हैं। और ये जो लिपस्टिक है ना, ये लिपस्टिक मेरी फ्रेंड ने दी थी और काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है ये, और मुझे इसका कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो मैं पहले एक लाइनिंग बना लूँगी ब्रश से, और ये मैंने लिपस्टिक लगा ली है। अब देखो ये मेरा है ना फाइनल लुक है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए ना तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और बताना ये मेकअप आपको कैसा लगा है। अपन राखी पर इस तरीके का मेकअप कर सकते हैं। आप हेयर स्टाइल में कुछ भी बना सकते हो। मेरे मैंने थोड़े से बालों को ओपन कर रखा है। तो बाय।